डॉक्टर Jaishankar की नॉलेज के बारे में तो हम सभी जानते हैं, किस तरीके से ये इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स को एक ही झटके में चुप करवा देते हैं वो भी हमने कई बार विटनेस किया है। लेकिन इस बार इनके द्वारा एक ऐसा स्टेटमेंट दिया गया है जिसमें कि एक सिंगल स्टेटमेंट से इन्होंने तीन अलग-अलग चीज़ों को डायरेक्टली एड्रेस कर दिया है। सबसे पहले इन्होंने कश्मीर के मुद्दे को एड्रेस किया। नंबर दो, इन्होंने बताया किस तरीके से UN एज अ प्लेटफॉर्म बिल्कुल बेकार हो चुका है। एंड नंबर थ्री, इन्होंने इसी स्टेटमेंट के माध्यम से जवाहरलाल नेहरू के द्वारा जो लिया गया फैसला है उसके ऊपर भी एक बहुत ही बड़ा सवाल उठाया। इनसे सवाल पूछा गया था कि इंडिया के लिए उनका नेशनल इंटरेस्ट इंपॉर्टेंट है या फिर मल्टीलेटरल इंटरेस्ट इंपॉर्टेंट है, और इन्होंने जवाब में कहा कि देखिए, हमारी आज़ादी के पहले ही वर्ष में हमने बहुपक्षवाद यानी कि मल्टीलेटरलिज्म पर अपना भरोसा रखा था और कश्मीर में जो आक्रामकता के मुद्दे को हमने संयुक्त राष्ट्र के सामने रखा था, मतलब UN के सामने रखा था, लेकिन UN ने इस पर्टिकुलर मुद्दे को अग्रेशन से एक्सेशन में बदल दिया और उसके चलते हम लोग उसका हर्जाना आज तक भुगत रहे हैं। और UN ने ये किया था only and only because of particular geopolitics. लेकिन इंडिया अब काफ़ी बड़ा हो चुका है, अब इंडिया ग्रो अप कर चुका है, हम लोग उस गलती को दोबारा नहीं करने वाले हैं। आप लोग यहाँ पर देख भी पाएंगे इनके द्वारा ये स्टेटमेंट दिया गया, भारत बहुत भरोसे के साथ कश्मीर मुद्दे को UN में ले गया था, लेकिन और ये पूरा का पूरा जो इनका मुद्दा है, ही वॉज बेसिकली टेलिंग कि जो मल्टीलेटरलिज्म है या फिर जो बहुपक्षवाद है वो किस तरीके से भारत के खिलाफ गया है। आप यहाँ पे देख पाएंगे इंडियन एक्सप्रेस ने भी कवर किया, took the Kashmir issue to UN, others gave it a accession colour. इसी चीज के बारे में हम लोग डिटेल में दोस्तों बातचीत करने वाले हैं कि एग्जैक्टली क्या सवाल इनसे पूछा गया था एंड जो इंडिया का स्टैंड है इस पर्टिकुलर चीज़ को लेकर उसको भी समझने का प्रयास करने वाले हैं। ओवरऑल हमारी जो पॉलिसी है विद रिस्पेक्ट टू मल्टीलेटरलिज्म वो क्या है उसको भी समझने का प्रयास करेंगे। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को प्राप्त करना चाहते हैं तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल्स के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहूँगा कि unacademy के ऑफलाइन सेंटर्स अब नई दिल्ली के करोलबाग में, मुखर्जी नगर में और इवन उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में आ चुके हैं। इन सभी सेंटर्स में आपको 2025 एवं 2026 के फाउंडेशन बैचेज अवेलेबल करवाए गए हैं और आपको करोलबाग में इंग्लिश मीडियम में, मुखर्जी नगर में हिंदी मीडियम में और प्रयागराज में दोनों ही जो बैचेज हैं हिंदी और इंग्लिश वो अवेलेबल करवाए गए हैं। अगर आप इनमें से किसी भी कोर्स में या बैच में एनरोल करना चाहते हैं, प्रोसेस बहुत ही सिंपल है। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एक बिटली लिंक दिया हुआ है, वहां पर जाकर के आपको क्लिक करना है, अपनी डाउट भरनी है, अपनी क्वेरी भरनी है, साथ में मेरा ये वाला कोड भरना है। इमीडिएटली हमारी टीम आपको रीच आउट करेगी और आपकी जो भी क्वेरी है उसको सॉल्व किया जाएगा। All right, so doctor Jaishankar से सवाल पूछा गया था कि भारत के लिए इंडिया का जो नेशनल इंटरेस्ट है वो इंपॉर्टेंट है या फिर मल्टीलैटरलिज्म यानी कि बहुपक्षवाद वो इंपॉर्टेंट है।
सो, यहाँ पर इन्होंने साफ-साफ बोला कि इंडिया के लिए ऑब्वियसली जो उनका नेशनल इंटरेस्ट है वो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और इन्होंने उदाहरण देते हुए कहा कि नेहरू के टाइम पे ये गलती करी गई थी कि कश्मीर के मुद्दे को UN में ले जाया गया था, जिसका परिणाम ये निकला कि उसमें थर्ड पार्टी intervention हुई, जिसके चलते कश्मीर का जो मुद्दा था वो एक्सेशन के मुद्दे में बदल गया। आपको ब्रीफली आपको रिकॉल करवा दूं, हालांकि हम लोग यहाँ पे कश्मीर के मुद्दे पर चर्चा नहीं करने वाले हैं, लेकिन उस टाइम पे जो जवाहरलाल नेहरू के द्वारा 1948 में किया गया था, इंटेंशन गलत नहीं थी। UN में हम लोग इस मुद्दे को लेकर गए थे, लेकिन इंटेंशन ये थी कि मुद्दा सॉल्व हो जाएगा, बट अनफॉर्चुनेटली उस टाइम पे हमें सपोर्ट नहीं मिली और जो मुद्दा था वो बढ़ते बढ़ाते आज एक बॉर्डर का इशू बन चुका है और इंडिया Pakistan के बीच में सबसे बड़ा जो प्रॉब्लमेटिक चीज़ है वो वही कश्मीर का मुद्दा बन चुका है। बाय the way, ये पूरा का पूरा जो स्टेटमेंट डॉक्टर Jaishankar जी ने दिया, ये दिया है एट दी रायसीना डायलॉग, जो कि फिलहाल नई दिल्ली में हो रहा है। रायसीना डायलॉग एक एनुअल मल्टीलैटरल कॉन्फ्रेंस है जो कि भारत के द्वारा आयोजित किया जाता है। हमारी MEA इसको ORF के साथ मिलकर के आयोजित करती है और इसको 2016 से आयोजित किया जा रहा है। ये उसका नाइन्थ एडिशन है जो कि हमें 2024 में देखने को मिल रहा है। इस बार का जो रायसीना डायलॉग है उसका जो विषय है it is चतुरांग। चतुरांग मतलब conflict, contest, cooperate and create. ये वाला विषय के साथ इस बार के रायसीना डायलॉग में हमें कई सारी बातचीत देखने को मिली। खैर, डॉक्टर Jaishankar के द्वारा जो दिया गया स्टेटमेंट है ये बहुत बड़ा सवाल उठाता है कि क्या इंडिया ओवरऑल बहुपक्षवाद के ही खिलाफ है, क्या हम लोग मल्टीलेटरलिज्म को सपोर्ट ही नहीं करते? तो डॉक्टर Jaishankar ने यहाँ पर भी बताया कि ऐसा नहीं कि हम लोग मल्टीलेटरलिज्म के खिलाफ ही हैं। इन्होंने कहा कि दोनों चीज़ें कोएग्जिस्ट करती हैं, नेशनल इंटरेस्ट भी इंपॉर्टेंट है और मल्टीलेटरलिज्म भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन ऐसा नहीं कि हमेशा ही मल्टीलेटरलिज्म इंपॉर्टेंट होगा या फिर हमेशा ही नेशनल इंटरेस्ट इंपॉर्टेंट होंगे। ये कैलकुलेशंस और कॉम्पिटिशन्स पे डिपेंड करेगा और उसके बेसिस पर ही फैसला लिया जाएगा। और इनफैक्ट इनके द्वारा जो मल्टीलेटरलिज्म पे इतना बड़ा सवाल उठाया गया है उसके पीछे रीजन है। He has said कि देखिए, जब मल्टीलेटरल इंस्टीट्यूट्स ही सही से काम नहीं कर रहे हैं तो इसीलिए मल्टीलेटरलिज्म सही से काम नहीं कर रही है। इसमें सबसे बड़ा एग्जाम्पल है द यूनाइटेड नेशंस। इन्होंने बोला कि पिछले 5 सालों में कोई भी बड़ा मुद्दा है अगर हम उसको उठा लें तो UN उसको सॉल्व नहीं कर पाई है। उसमें इन्होंने बताया कि जब UN को इन्वेंट किया गया था उसमें लगभग 50 सदस्य थे। आज UN का साइज 4 गुना हो चुका है, लेकिन UN में हमने कोई भी बदलाव नहीं किया है। इन्होंने यहां पर एग्जाम्पल अगेन दिए कि जब प्रॉब्लम्स मल्टीलेटरल हो चुकी हैं, उसके बावजूद भी हम लोग मल्टीलेटरल सॉल्यूशंस तो यहाँ पर ढूंढ नहीं पाए हैं। जो कुछ चुनिंदा देश हैं वही अपने फ़ायदे के लिए काम करते हैं और वही जो है उन्होंने हर चीज़ को एक गेम बना लिया है, भले ग्लोबलाइजेशन हो, भले ग्लोबल ट्रेड हो, भले कोई वॉर्स को लेके इशू हो, वहीं जो परमानेंट फाइव मेंबर्स हैं वो हमेशा अपने फ़ायदे के लिए यूएनएससी के प्लेटफॉर्म का गलत इस्तेमाल करते हैं। बल्कि इन्होंने एक बहुत ही सटल तरीके से China के ऊपर भी निशाना साधा, कहते हुए कि आज हैरानी वाली बात यह है कि यूएनएससी का रिफॉर्म करने के लिए जो सबसे बड़ा ओपोजर है वो एक वेस्टर्न कंट्री नहीं है, और हम सभी जानते हैं कि he is talking about China, because अगर यूएनएससी में बदलाव लाने की बात होती है तो हमेशा China ही वहाँ पे अपनी वीटो पावर का गलत इस्तेमाल करता है। बाकी जितने भी मेंबर्स हैं वो यहाँ पे सपोर्ट में हैं कि यूएनएससी में चेंजेस को लाया जाए। सो बेसिकली इन्होंने मल्टीलेटरल इंस्टीट्यूट्स को टारगेट किया और बताया कि कैसे, क्योंकि वो सही से काम नहीं कर रहे हैं, उसी का परिणाम है कि आज जो पांच मेंबर्स वहाँ पे बैठे हुए हैं उसके चलते जो बाकी सारे मेंबर्स हैं उनको भी उसके गलत जो परिणाम है वो झेलने पड़ रहे हैं। बाय the way, मैंने इस पर्टिकुलर चीज़ को लेकर सेपरेट वीडियो बनाई थी कि क्या-क्या मुद्दे हैं, आप इसको भी जाकर के देख सकते हैं। वेरी इंटरेस्टिंगली इंडिया के द्वारा जो पॉइंट्स को रेस किया गया था, क्योंकि ये मल्टीलेटरल कॉन्फ्रेंस था रायसीना डायलॉग का, तो तंजानिया के भी जो विदेश मंत्री हैं यूसुफ मकाम्बा, वो भी यहाँ पर आए हुए थे और इन्होंने भी काफ़ी सारी बातें कही। इन्होंने क्या क्या कहा मैं बहुत डिटेल में नहीं जाऊंगा, लेकिन इन्होंने बड़े साफ शब्दों से कहा, there is definitely need for a reorder and India can help build a new system of coalitions and partnerships which work for us. तो इन्होंने भी माना कि इंडिया जो है वो ग्लोबल साउथ का लीडर बन सकता है और इंडिया के ही नेतृत्व से हम लोग आगे बढ़ सकते हैं और एक नया जो ऑर्डर है वो हम लोग यहाँ पर बना सकते हैं। All in all, in conclusion, जो डॉक्टर Jaishankar के द्वारा दिया गया यहाँ पे अप्रोच था, इन्होंने बोला कि मल्टीलैटरलिज्म से हटते हुए आज की डेट में हम लोग एक मल्टी वेक्टर पॉलिसी को फॉलो करना चाहते हैं, जिसको कि हम लोग हम भारत की भाषा में कहें तो we can call it विश्व मित्र, यानी कि हम लोग पूरी दुनिया के दोस्त हैं, जिससे कि हमारे जो संबंध हैं वो और बेहतर होंगे और जिससे कि हम लोग एक पर्टिकुलर सेम डायरेक्शन में आ सकेंगे, सो that हम लोग साथ मिलकर के इस दुनिया को आगे बढ़ाएं। This is very very beautifully put. I really don't think so कि इससे और अच्छे तरीके से इस चीज़ को कोई आंसर कर सकता था जैसे कि डॉक्टर Jaishankar ने यहाँ पे किया है। बाकी दोस्तों आप भी अपनी राय डेफिनेटली बताएं, because ये सवाल बहुत ही पेचीदा सवाल है कि किसी भी देश के लिए क्या नेशनल इंटरेस्ट इंपॉर्टेंट है या फिर मल्टीलेटरल इंटरेस्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। Before I end the session बताना चाहूँगा कि हमारे ऑफलाइन सेंटर्स में free demo classes, one on one mentorship, free magazine, library, wifi access जैसी सभी चीज़ें अवेलेबल होती हैं। फिर भी कोई डाउट है तो नीचे दिए गए बिटली लिंक पे जाइए, यहाँ पर आपको हमारे फ्री UPSC नोट्स भी अवेलेबल करवाए गए हैं। Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.